हमें अपने घुटनों को बदलने की नहीं, बचाने की ज़रूरत है। इस सोच के साथ आज रविवार को वाराणसी के सिद्धगिरी बाग स्थित अस्थि रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अजीत सैगल के मंगलम क्लिनिक में एक सेमिनार का आयोजन किया गया। यह सेमिनार केयर ऑर्थोपेडिक फाउंडेशन और OSEC orthopaedic association of SAARC countries के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित किया गया, जिसमें पूरे भारत के कई शहर जैसे दिल्ली, आगरा, गुरुग्राम से लगभग 40 डॉक्टर शामिल हुए। इसमें हाई टीबियल ओस्टियोटॉमी प्लेट के द्वारा घुटनों को कैसे बचाया जाए, इस विषय पर चर्चा की गई। साथ ही एक ऑपरेशन करके भी दिखाया गया ताकि लोग इस पर बेहतर समझ प्राप्त कर सके। कार्यक्रम की शुरुआत दीप प्रज्वलन के साथ की गई। यही इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि प्रोफेसर एस सी गोयल रहे, जिनका स्वागत व सम्मान डॉक्टर अजीत सैगल ने अंगवस्त्रम व मोमेंटो देकर किया। इसके साथ ही कार्यक्रम में आए अन्य अतिथियों का स्वागत भी डॉक्टर अजीत सैगल ने अंगवस्त्रम व स्मृति चिन्ह देकर किया। इसके बाद कार्यक्रम की शुरुआत की गई। इसके बारे में बताते हुए अस्थि रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अजीत सैगल ने बताया कि केयर ऑर्थोपेडिक फाउंडेशन और ओसेक के द्वारा एक सेमिनार का आयोजन किया गया है, जिसमें इस बात पर चर्चा की गई कि हर घुटने को बदलने की ज़रूरत नहीं है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा घुटनों को बचाना चाहिए। इस सेमिनार में घुटनों को दवाइयों, प्लाज्मा और हाई टीबियल ओस्टियोटॉमी से कैसे बचाया जा सकता है, इस माध्यमों पर चर्चा की गई है। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि हाई टीबियल ओस्टियोटॉमी पर मैंने एक प्लेट बनाया है जो कि भारत सरकार द्वारा प्रमाणित हो चुकी है। इस प्लेट को लगाने से घुटनों की तकलीफ में सालों साल तक लोगों को आराम मिलता है, लोग भाग दौड़ कर सकते हैं। वहीं इस प्लेट पर भी इस सेमिनार में चर्चा की गई और एक ऑपरेशन करके दिखाया गया। इस सेमिनार में दिल्ली, आगरा, गुरुग्राम, प्रयागराज और अन्य जगहों से 40 डॉक्टर आए जो इस तकनीक के बारे में जानने के लिए इच्छुक रहे और इसके बारे में सीखना चाहा। वही कार्यक्रम में मुख्य रूप से professor S C Goyal, doctor Avnish Mishra, doctor G N Khare, doctor K D Tripathi, doctor Ajit Sehgal, doctor Sanjay Dhawan, doctor Vikram Khanna और प्रोफेसर अमित रस्तोगी के साथ अन्य डॉक्टर्स मौजूद रहे।
केयर आर्थोपेडिक फाउंडेशन और OSEC orthopaedic association of SAARC countries के साथ मिलकर के एक सेमिनार का आयोजन दिन भर के लिए किया जा रहा है, जिसमें इस बात पे जोर दिया जाएगा कि हर घुटने को बदलने की ज़रूरत नहीं है, हमें चाहिए कि हम ज़्यादा से ज़्यादा ये कोशिश करें कि घुटने को हम बचा सकें। अगर ऐसी स्थिति आती है कि घुटना नहीं बच सकता है तो जोड़ बदला जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन उसके पहले घुटना बदलने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। उसके लिए हमें कोशिश करनी है। उसी के लिए ये सेमिनार का आयोजन किया गया है, जिसमें विभिन्न माध्यमों से घुटने को बचाने के बारे में बात होगी, दवाइयों से कैसे बचा सकते हैं, प्लेटलेट रिच प्लाज्मा से कैसे बचा सकते हैं, हाई टीबियल ऑस्टियोटमी से कैसे बचा सकते हैं। और हाई टीबियल ऑस्टियोटमी में मैंने एक प्लेट डिज़ाइन की है जो भारत सरकार के द्वारा पेटेंट हो गई है, डॉक्टर सैगल एस्टियो प्लेट। उसको लगाने से घुटने की ग्रेड थ्री की आर्थराइटिस में बहुत ही ज़्यादा सुधार होता है, रोगियों को आराम मिलता है, वो सालों तक चल फिर सकते हैं, उकड़ू बैठ सकते हैं, चौकड़ी मार सकते हैं। तो अगर हम बचा सकते हैं तो घुटने को बचाना चाहिए। इसीलिए उसके बारे में एक व्याख्यान होगा और बोन मॉडल डेमोन्स्ट्रेशन होगा और एक ऑपरेशन करके दिखाया जाएगा किस तरीके से उस प्लेट को लगाया जाता है और घुटने को बचाया जाता है। मैं समझता हूँ कि अगर घुटने को हम बचा सकें तो ये बहुत बड़ी देन होगी एक रोगी के लिए।
सर ये डॉक्टर कहाँ कहाँ से आ रहे हैं? कौन कितने लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं इसमें?
इसमें हम लोगों ने 40 लोगों के पार्टिसिपेशन का कार्यक्रम रखा है, जिससे हम उनको ठीक तरीके से ऑपरेशन देख दिखा सकें, जिससे वो सीखें कि कैसे इस ऑपरेशन किया जाता है। इसमें दिल्ली से, इलाहाबाद से, आगरा से, सोनभद्र से, गुरुग्राम से बहुत कई डॉक्टर बाहर से आए हैं जो इस तकनीक को जानने की इच्छा रखते हैं और सीखना चाहते हैं।